कीजिए Aao seekhen lets learn को और घंटी को दबाइए, ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिए एजुकेशनल टेक्निकल से जुड़े हुए वीडियोस देखने के लिए। आज के इस वीडियो में हम पद्म पुरस्कारों की चर्चा करेंगे। आपने सुना ही होगा पद्म भूषण, पद्मश्री, पद्म विभूषण इत्यादि पुरस्कारों के बारे में। तो इसका हम आपको सीक्वेंस भी बताएंगे कि कौन सा पुरस्कार पहले आता है। आपको हम बता दें कि भारत रत्न के बाद यह पद्म जो पुरस्कार है ये दूसरे नंबर पर आता है। उसमें भी ये तीन कैटेगरी होती है, पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण। इनका हम सीक्वेंस एंड सीरियल भी बताएंगे और ये भी बताएंगे यह पुरस्कार किन किन व्यक्तियों को तथा किस क्षेत्र में दिया जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि भारत का सर्वोच्च सम्मान है भारत रत्न, उसके बाद ये पद्म पुरस्कार आते हैं जो कि असैन्य क्षेत्रों में दिए जाते हैं। सैन्य क्षेत्रों में जैसे कि आपने सुना होगा परमवीर चक्र, अशोक चक्र इत्यादि, ये सारे सैन्य क्षेत्रों में दिए जाते हैं, बट असैन्य क्षेत्र में ये आते हैं पद्म पुरस्कार। तो चलिए अब बात करते हैं पद्म अवार्ड की। पहला होता है पद्म विभूषण, दूसरा पद्म भूषण और तीसरा पद्मश्री। ये तीनों एक्सेप्शनल और डिस्टिंग्विश सर्विसेज के लिए, यानी किसी भी क्षेत्र में विशेष और उल्लेखनीय कार्यों के लिए दिया जाने वाला सबसे बड़ा, दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है। पहला हमने जैसे आपको बताया था भारत रत्न है, उसके बाद ये padma puraskar आते हैं। उसमें भी मैंने आपको ये सीक्वेंस बताया, पहला पद्म विभूषण, दूसरा पद्म भूषण, तीसरा पद्मश्री। इन पुरस्कारों में सरकारी कर्मचारी भी शामिल होते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि पद्म अवार्ड के लिए कौन-कौन लोग रिकमेंडेशन कर सकते हैं। ये हैं राज्य सरकारें, केंद्र सरकार के अधीन आने वाले यूनियन टेरिटरी यानी कि केंद्र शासित प्रदेश, सेंट्रल मिनिस्ट्रीज़ यानी कि केंद्रीय मंत्रालय और उसके डिपार्टमेंट्स। ये सारे लोग अवार्ड कमेटी को अपने रिकमेंडेशन भेजते हैं और कमेटी जो है अवार्ड कमेटी, इसके रिकमेंडेशन के आधार पर इसे आगे अप्रूव किया जाता है होम मिनिस्ट्रीज़ द्वारा, प्राइम मिनिस्टर द्वारा और प्रेसिडेंट द्वारा। फिर जाके यह अवार्ड अनाउंस किया जाता है गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर। यह अवार्ड किसी भी क्षेत्र में विशेष तथा उल्लेखनीय कार्य करने के लिए दिया जाता है, जैसे कि कला का क्षेत्र, सामाजिक कार्य, जनहित के कार्य, साइंस के क्षेत्र में, बिजनेस, मेडिसिन्स, स्पोर्ट्स तथा अन्य क्षेत्रों में। इन पुरस्कारों की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में किया गया था और साधारणतया यह एक मई से लेकर के पंद्रह सितंबर के बीच में इसके लिए नॉमिनेशंस किया जा सकता है। इन पुरस्कारों में कोई नगद राशि नहीं दी जाती है, बल्कि यह एक सम्मान होता है। हालांकि काफ़ी सारी सुविधाएं मिलती हैं इन विजेताओं को।
जैसे कि फर्स्ट क्लास फ्लाइट की जर्नी, फर्स्ट क्लास ट्रेन की यात्रा, पेंशन मिलती है इनको और ये पार्लियामेंट के किसी भी मीटिंग या सेशन को अटेंड कर सकते हैं। जेड कैटेगरी की इनको सुरक्षा दी जाती है अगर आवश्यक हो तो। रिपब्लिक डे यानी गणतंत्र दिवस पर एक विशेष अतिथि होते हैं और इनका जो दर्जा होता है वो वीवीआईपी का होता है, यानी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन का दर्जा होता है। इन पुरस्कारों के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति द्वारा एक सनद या सर्टिफिकेट प्रदान किया जाता है। इसके साथ साथ एक मेडल प्रदान किया जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, बीच में कमल का फूल चित्र अंकित है। ऊपर padma puraskar देवनागरी लिपि में लिखा हुआ है तथा नीचे विभूषण, ऊपर पद्म नीचे भूषण, ऊपर पद्म नीचे श्री लिखा हुआ है। पीछे साइड इन तीनों के अशोक स्तंभ है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह, जिसके नीचे सत्यमेव जयते लिखा हुआ है। तो उम्मीद है आपको सारी जानकारी इन पद्म पुरस्कारों की मिल गई होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, दूसरों के साथ Share करें, चैनल को Subscribe करें। धन्यवाद।